आखिर क्यों हो रही एडल्ट फिल्म इंडस्ट्री की अभिनेत्रियों का निधन? पिछले काफी समय से एडल्ट फिल्म इंडस्ट्री में अभिनेत्रियों के निधन की खबरें सामने आ रही हैं। नमस्कार, मैं अदिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the Nagari मीडिया। जनवरी में थानाया फील्ड्स ने अपने घर में मृत पाई गई थी और फरवरी में 36 साल की कैंगने लेन कार्टर ने सुसाइड कर लिया था। अब अमेरिका के न्यू मैक्सिको राज्य में एडल्ट स्टार sophia leone की मौत हो गई है। न्यूयॉर्क पोस्ट के रिपोर्ट के मुताबिक सोफिया के अपार्टमेंट में उनकी बॉडी बरामद हुई है। हालांकि उनकी मौत का कारण अभी तक साफ नहीं हो पाया है। उनकी हत्या की आकांक्षा जताई जा रही है। 26 साल की सोफिया के सौतेले पिता माइक रोमेर ने गो फंड मी की website पर बेटी की मौत की जानकारी दी। माइक website पर सोफिया के अंतिम संस्कार के लिए 5 लाख रुपए की फंडिंग जुटा चुके हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक चोरी और हत्या की आकांक्षा के साथ सोफिया की मौत की जांच भी जारी है। इसके साथ ही सोफिया के गो फंड मी पेज पर लिखा गया कि सोफिया की अचानक मौत से उनके परिवार और दोस्तों को गहरा सदमा पहुंचा है। वो अपने परिवार और दोस्तों के लिए बेहद प्रिय बेटी, बहन, पोती और मित्र थी। उन्हें घूमना फिरना बेहद पसंद था। वो हमेशा अपने आसपास के लोगों को खुश रखती थी। सोफिया के पास 3 पालतू जानवर भी थे। वो जानवरों को बेहद प्यार करती थी। सोफिया 10 जून 1997 को अमेरिका के मियामी में पैदा हुई थी। सोफिया के आईएमडीबी पेज के मुताबिक उन्होंने साल 2014 में 18 साल की उम्र से एडल्ट इंडस्ट्री में कदम रखा था। उनकी कुल संपत्ति 8 करोड़ 27 लाख रुपए थी। सोफिया 101 मॉडलिंग कंपनियों के साथ भी जुड़ चुकी हैं। कंपनी ने भी सोफिया की मौत की खबर की पुष्टि कर दी है। अब वो अब तक करीब 80 फिल्मों में काम कर चुकी थी। सोफिया के साथ काम करने वाले लोगों ने भी उनकी मौत के लिए दुख जताया है। सोफिया से पहले इस साल 3 और एडल्ट स्टार्स की मौत हुई। सबसे पहले कैंगने लेन कार्टर, जेसी जैन और थाई फील्ड्स की मौत हुई थी। अब तक सोफिया की डेथ कैसे हुई, इस सब चीजों की पुष्टि नहीं हो पाई है। ऐसी और जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।